Krishna Hegde, क्या अजीत दादा आ रहे हैं क्या इस तरफ?
देखिए, आएँगे तो उनका स्वागत है, लेकिन एक बात मैं कहना चाहता हूँ कि संजय राउत जी कौन से पक्ष के प्रवक्ता अभी तक मुझे समझ में नहीं आया। वो तो काम करते हैं उद्धव जी के लिए, बात करते हैं शरद पवार के लिए और समर्थन करते हैं रा-, राहुल गांधी का। तो अभी तक मुझे ये समझ में नहीं आया कि कौन से पार्टी का प्रवक्ता है। अभी शरद पवार साहब ने उनको चलते चलते कुछ कह दिया, इन्होंने नेशनल न्यूज बनाने की कोशिश की है, रोज का आदत है, तो हम उनको सीरियसली नहीं लेते। दूसरी बात यह है कि हमारे मित्र अतुल जी ने कहा कि सरकार गिरने वाली है। सरकार बिल्कुल गिर-, गिरने वाली नहीं है, सरकार बहुत ही स्थिर है। और जो, अ, आंकड़े अजित पवार साहब ने खुद दिया था वो था कि 288 माइनस 16 डिस्क्वालिफिकेशन अगर होता है तो 272 का फ्लोर टेस्ट होगा, और 272 में से लगभग 180 आज भी हमारे पास है। और अगर, अ, अजित पवार साहब आते हैं, अशोक चव्हाण जी आते हैं, हम, हम तो उनका स्वागत करेंगे अगर हमारे आइडियोलॉजी के साथ मिलते हैं और हमारे साथ काम करना चाहते हैं। तो हम, हम क्यों, अगर कोई अपने पार्टी में खुद में दम उनका घुट रहा है, कोई भी बड़े नेता का हो, और अतुल जी मेरे मित्र कह रहे थे कि कल अजित पवार साहब तो वहां पर थे, बिल्कुल थे, लेकिन वहां पर कौन से कौन से कांग्रेस के नेता नहीं थे, वो अगर वो गिने तो उनको वहां से भी उनको एक आंसर मिल जाएगा कि कौन कौन कांग्रेस से भी फूटने वाले।
मानक मानक मानक।
अरे कमाल है Krishna Hegde, कमाल है।
तो मैं एक
आप तो बताइए, ओपन नेशनल टेलीविजन पर दूसरी पार्टियों को तोड़ने की बात कर रहे हैं भाई।
नहीं, मैं तोड़ने की बात नहीं कर रहा हूं, मैं उनके खुद का दम घुट रहा है वो बता रहा हूं आपको।
मानक मानक वो चालीस चालीस की बात मैं फिर से समझा दूं उनको।
खुद का महाविकास जी, प-, खुद का महाविकास आघाड़ी का वज्रमुठ का रैली में कांग्रेस के बड़े-बड़े नेता नहीं जाते।
चालीस की बात फिर से समझा दूं मानक।
और आपको यह भी कहना चाहता हूं कि जो सुप्रीम कोर्ट का जजमेंट था, सुप्रीम कोर्ट ने शायद आपने देखा होगा, जो हमारे हरीश साल्वे जी ने जो आर्ग्यूमेंट रखा था, उसके बाद जो फ्लोर टेस्ट हुआ तो उसमें से 13 कांग्रेस के विधायक फ्लोर टेस्ट में एब्सेंट थे। आपको पता होगा इस बात। तो ये बहुत सीरियस एक बात है। तो मुझे नहीं ल-, मुझे लगता है कि कांग्रेस में भी अस-, अस्थिरता है। और ये जो
अच्छा अच्छा, कृष्णा Krishna हेगड़े एक सेकंड, ऑल राइट। आप कह रहे हैं सरकार चलेगी।
नहीं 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 मुझे मुझे जवाब देना है मुझे जवाब देना है।
हाँ अतुल भाई एक सेकंड, एक सेकंड जरा, एक दो सवाल मैं Krishna Hegde से पूछना चाहता हूं। आप कह रहे हैं सरकार चलेगी नहीं गिरेगी, ओके चलिए एक संभावना है। अगर गिरी तो देखिए, अगर पे बात करनी पड़ेगी क्योंकि सुप्रीम कोर्ट के हाथ में है सब कुछ।
बिल्कुल, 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 बिल्कुल
अगर गिरी और चुनाव हुए, क्योंकि एमवीए कह रही है हम सरकार नहीं बनाएंगे, अगर गिरी आपकी सरकार और चुनाव हुए तो आपको यकीन है कि आप और बीजेपी मिलकर बहुमत पा लेंगे?
मानक जी, सरकार गिरेगी नहीं, 1.5 साल तक सरकार चलेगी, उसके बाद और पांच साल, पांच साल चलेगी, ये मैं लिख के देता हूँ। दूसरी बात, जैसे आपने शंका, आपने एक स्पेकुलेशन किया कि चलो सरकार गिर गई, 16 लोगों का डिस्क्वालिफिकेशन हुआ, उसके बाद भी हमारे पास 180 का आंकड़ा है, और अगर और फूट के आते हैं हमारे पास, उनका स्वागत है। और आज भी अगर ये क्यों नहीं जा रहे, ये क्यों नहीं दावा करते सरकार बनाने की? अगर हमारी सरकार, जो अतुल जी मेरे मित्र ने खुद कहा कि अगर इनकी सरकार गिरती है तो भी हम नहीं बनाएंगे, क्योंकि इनके पास आंकड़े ही नहीं है, इनके पास 90 से ज्यादा विधायक नहीं है।
आज के दिन पे भी। और जब फूट हो जाएगी तो और भी कम हो जाएँगे।
अच्छा ठीक है। अच्छा नहीं अच्छा अच्छा एक चीज और, ओके ऑल राइट, एक चीज और Krishna Hegde, एक चीज और, अगर चुनाव हुए, चाहे अभी वाले मान लीजिए या फिर वो जो पांच साल बाद होंगे वो वाले मान लीजिए, क्या बीजेपी अकेले अपने दम पर सरकार बना सकती है क्या?
देखिए, बीजेपी एक सक्षम पार्टी है और बीजेपी हमारी सहयोगी है। 160 में से 105 सीट गए बार भी बीजेपी जीती थी और उनके बाद एक, एक जो विधायक उनका देहांत हो गया, दो विधायकों का, और बाद में वहां पर बाई इलेक्शन हुआ। तो 160 में से 105 सीट जो है खुद बीजेपी जीती थी। और उसके बाद आज हमारे पास लगभग 50 विधायक है, तो 165 का आंकड़ा, तो एक 155, 160 का आंकड़ा तो हमारे पास है और, और लगभग एक 20-25 जो इंडिपेंडेंट विधायक है वो हमको सपोर्ट कर रहे हैं।
गलत है ये ये कैलकुलेशन गलत है।
नहीं नहीं, मेरा सवाल दूसरा था।
बहुजन विकास आघाड़ी है और बहुत सारे।
मैं कह रहा हूं बीजेपी अकेले अपने दम पर जीत सकती है क्या महाराष्ट्र में चुनाव?
देखिए, बीजेपी अकेली लड़ नहीं रही ना, बीजेपी हमारे साथ लड़ रही है और हम जीतेंगे, और हमारे साथ जो जो नेता आएंगे उनका स्वागत करेंगे, उनके साथ।
आपके सांसद ने खुलेआम कह दिया है कि कोई भी अकेला लड़ेगा नहीं जीत सकता है महाराष्ट्र में, इंक्लूडिंग बीजेपी। आप भी कह दीजिए ना, कहने में क्या दिक्कत है?
नहीं नहीं, मैं क्यों कहूँ ऐसा सब, जब मैं, मैं जानता हूं कि हमारे एकनाथ जी शिंदे और हमारे देवेंद्र फडणवीस जी के नेतृत्व में हम साथ में लड़ेंगे, शिवसेना और बीजेपी साथ में लड़ेंगे, तो साथ में लड़ेंगे और साथ में लड़ेंगे और साथ में जीतेंगे।
अच्छा, अजीत पवार के आने से आपको कोई दिक्कत नहीं है ना?
और, और साथ में, और साथ में रामदास जी आठवले जी भी है।
क्योंकि देखिए, अगर अजीत पवार और एनसीपी के कुछ नेता आते हैं तो फिर तो आपकी इंपॉर्टेंस, आपकी अहमियत कम हो जाएगी एनडीए में।
ये सीएम बचेंगे क्या पूछो?
नहीं, बिल्कुल नहीं होगी। महाराष्ट्र बहुत, नहीं नहीं, इस, महाराष्ट्र बहुत एक बड़ा जगह है, एक विशाल स्टेट है, यहाँ पर काम करने का सबका मौका है। अजीत दादा ने, अगर वो हमारे साथ आ, आते हैं तो उनका परफॉर्मेंस एज एडमिनिस्ट्रेटर और मिनिस्टर दोनों अच्छा है, और अगर वो हमारे आइडियोलॉजी को फॉलो करते हैं वो हम, हम, हम आपका उनका स्वागत करते हैं।
पर पहले तो आप ही की पार्टी जब शिवसेना थी तब अजीत पवार पर तमाम तरह के आरोप लगाती थी।
और दूसरा नेता,
कौन कौन से घोटालों के नाम आपने लिए, मैं याद दिलाऊं क्या अभी? Krishna Hegde,
नहीं नहीं, दिलाइए ना, आप दिलाइए, क्या कौन से कौन से घोटाला का नाम हमने लिया,
क्या आप ये कह रहे हैं आपने कभी अजीत पवार पर कोई आरोप नहीं लगाया भ्रष्टाचार का?
याद दिलाइए। देखिए, उन, उनको जो अभी जारंडेश्वर शुगर मिल का जो इशू था, उनको वहां पर क्लीन चिट मिल गया है। तो अगर इसको अगर कांग्रेस चैलेंज करना चाहती है और उद्धव जी चैलेंज करना चाहते हैं तो हम, हम हमें पता नहीं है, हमें पता नहीं है।
देखो क्लीन चिट मिल गया है।
लेकिन मुझे जो लग रहा है कि ये बातचीत से कि कांग्रेस और राष्ट्रवादी कांग्रेस और शिवसेना जो उद्धव जी का गुट है, वहां पर उनका अंतर्गत कुछ ना कुछ जम नहीं रहा है, इसके लिए सब अस-, असंतुष्ट है।
मुझे जवाब देना है।
और मुझे लगता है कि।
ओके, अतुल लोंढे पाटिल बोलिए। अतुल भाई बोलिए।